तो सिक्सटी नाइन्थ यानी कि उनहत्तरवें Filmfare Awards की घोषणा कर दी गई है और इसमें क्या क्या हुआ है, किन किन को अवार्ड मिले हैं, अभी इस वीडियो में, पूरी वीडियो में आपको इसके बारे में जानकारी देने जा रहे हैं दोस्तों। तो यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। Filmfare Awards में आलिया भट्ट और रणबीर कपूर का जलवा दोस्तों बरकरार रहा। उनहत्तरवें Filmfare अवॉर्ड में एनिमल के लिए रणबीर कपूर को जो बेस्ट एक्टर था उसका अवार्ड मिला है और आलिया भट्ट को फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है दोस्तों। तो आगे बात करते हैं, ये जो अभी गुजरात में ही संपन्न हुए हैं जी उनहत्तर में Filmfare Awards गांधीनगर में इसका आयोजन, आयोजन किया गया था। दो दिन का ये समारोह था और उसमें जो मेन जो प्रोग्राम था वो रविवार को संडे को हुआ था दोस्तों। इसमें अब बात करते हैं सबसे पहले कि बेस्ट एक्टर के बारे में दोस्तों। इसमें तो इसमें बेस्ट फिल्म की जो श्रेणी है, बेस्ट फिल्म में 12th Fail को दोस्तों अवार्ड मिला है दोस्तों। और बेस्ट डायरेक्टर को वो विधु विनोद चोपड़ा को बारहवीं फेल के लिए दोस्तों मिला है। बेस्ट एक्टर जो हैं वो रणबीर कपूर हैं और उनको एनिमल फिल्म के लिए बेस्ट अवार्ड दोस्तों मिला है। और बेस्ट एक्ट्रेस के लिए अभी बात करते हैं आलिया भट्ट को दोस्तों, रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए इनको अवार्ड मिला है दोनों को। दो, मतलब कहने का मतलब बेस्ट एक्टर और बेस्ट एक्ट्रेस के जो अवार्ड है एक ही घर में दोस्तों इस बार गए हैं। शायद ये पहली बार हुआ है ऐसा इतिहास में, फिल्म इंडस्ट्री के इतिहास में कि बेस्ट एक्टर और बेस्ट एक्ट्रेस का जो अवार्ड है वो एक ही परिवार को, एक ही घर में हस्बैंड वाइफ को दोस्तों मिला है दोस्तों। तो उसके बाद बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर जो हैं वो मिला है विकी कौशल को दोस्तों, डंकी फिल्म के लिए उन्होंने जो सुखी का किरदार उसमें निभाया था उसके लिए है। और बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का जो अवार्ड मिला है दोस्तों वो शबाना आजमी को मिला है, रॉकी और रानी की प्रेम कहानी फिल्म में उन्होंने उसमें बेहतरीन अभिनय दोस्तों किया था। और डेब्यू अवार्ड्स जो थे उसकी भी जो मेल डेब्यू कलाकार थे आदित्य रावेल को मिला है दोस्तों फराज फिल्म के लिए दोस्तों। बेस्ट फीमेल डेब्यू जो है अलीजा अग्निहोत्री को मिला है दोस्तों। बेस्ट डेब्यू डायरेक्टर हैं तरुण डुडे, डुडेजा को मिला है धक धक फिल्म के लिए। अब बात करते हैं दोस्तों लेकिन उससे पहले क्रिटिक्स अवार्ड हैं, उसके बारे में बेस्ट एक्टर का और बेस्ट एक्ट्रेस की हम बात कर लेते हैं, आपको बता देते हैं। बेस्ट एक्टर जो है विक्रांत मैसी को मिला है 12th Fail के लिए दोस्तों, और बेस्ट क्रिटिक्स एक्ट्रेस अवार्ड जो है वो रानी मुखर्जी को मिला है। तो अब बात करते हैं बेस्ट म्यूजिक डायरेक्टर की। दोस्तों बेस्ट म्यूजिक डायरेक्टर इसमें कईयों के नाम आए हुए हैं दोस्तों। फिल्म एनिमल का जो म्यूज़िक है वो कमाल का म्यूज़िक था। बेस्ट म्यूज़िक डायरेक्टर इसमें प्रीतम भी थे, विशाल मिश्रा थे, मनन भारद्वाज थे दोस्तों, भूपिंदर बब्बल थे, जानी थे। और इसमें बेस्ट जो प्लेबैक सिंगर का अवार्ड है वो मिला है दोस्तों इस बार, पहली बार पंजाबी गीत को एक को मिला है भूपिंदर बब्बल को। Arjan Vailly जो सॉन्ग सुपर डुपर हिट रहा Arjan Vailly, भूपिंदर बब्बल की आवाज़ में गाया हुआ दोस्तों गीत था वो। अभी बेस्ट प्लेबैक सिंग, सिंगर जो है फीमेल का जो है शिल्पा रॉय को मिला है और बेशर्म रंग फिल्म पठान के लिए दोस्तों उनको मिला है। इसके बाद एक और विशेष दो विशेष अवार्ड हैं वो मिले हैं। एक तो बेस्ट, माफ़ कीजिएगा, Filmfare life time achievement award जो है वो उसकी बात है डेविड धवन को, उनके जो योगदान है फिल्म इंडस्ट्री में उसके लिए उनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दोस्तों मिला है। उसके बाद Filmfare R D Burman award Shreyas Puranik को मिला है सतरंगा एनिमल फिल्म के लिए दोस्तों। तो बाकी और भी बहुत से अवार्ड हैं, लेकिन ये मेन जो अवार्ड होते हैं लोगों का सभी का इंटरेस्ट जो होता है इन्हीं अवार्ड्स के ऊपर ही होता है। काफ़ी लंबी चौड़ी अदरवाइज लिस्ट है, सिनेमेटोग्राफर है, एडिटर्स हैं। तो ये तो थे कि सिक्सटी नाइन्थ दोस्तों फिल्मफेयर अवार्ड जिनके बारे में आपको जानकारी दी है दोस्तों। तो वीडियो यदि अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना मत भूलिए। धन्यवाद।